हेलो फ्रेंड्स, तो आज अपन करेंगे गवर्नमेंट की तरफ से आई हुई प्रश्न Bank Hindi Class 12th के इकाई तीन के ऑब्जेक्टिव। इसके पहले वाली वीडियो में हम इकाई एक और इकाई दो दोनों के ऑब्जेक्टिव सॉल्व कर चुके हैं। इसमें अपन क्वेश्चन थ्री के करेंगे। हमारा पहला ऑब्जेक्टिव है सिल्वर वेडिंग कहानी की मूल संवेदना क्या है? तो उसमें मूल संवेदना थी पीढ़ी का अंतराल। यशोधर बाबू के व्यक्तित्व के संबंध में दिए गए कथनों पर विचार कीजिए। तो हमारा पहला है, उसमें एक द्वंद्व है जिसके कारण नया उन्हें कभी खींचते तो पर पुराना छोड़ता नहीं। फिर सेकंड है, वे एक आदर्श व्यक्तित्व हैं और नए नए विचारों को अपनाने से परहेज नहीं करते। फिर थर्ड है, वे परंपरा ठहरे पर चलने के कारण बदलाव पसंद नहीं करते। तो वो पुराने उसको पुरानी रीति को ज़्यादा मानते थे। तो ये जो है इसका फर्स्ट और सेकंड सही है, तो इसके लिए आ जाएगा कथन एक और तीन। फिर हमारा थर्ड है, यशोधर बाबू अपने परिवार से क्या अपेक्षा करते थे? तो वो चाहते थे कि मेरा परिवार उनसे सम्मान करे। फिर फोर्थ, यशोधर बाबू सर्वप्रथम किस पद पर नियुक्त थे? तो बॉय सर्विस। यशोधर बाबू की दशा द्वारिका से लौटते सुदामा जैसी कब हो गई थी? तो जब वो सब्जी लेकर घर पहुंच रहे थे। फिर आनंद यादव की कक्षा में मॉनिटर का नाम क्या था? तो वसंत पाटिल। जूझ उपन्यास मूलतः किस भाषा में लिखा गया है? तो वो मराठी। फिर जूझ उपन्यास की किस शैली का लिखा गया है? तो ये आत्मकथात्मक। फिर आनंद की माँ के अनुसार उसके पिता जंगली सुअर की तरह क्यों घुर्राते थे? तो जब वो उनसे आनंद की पढ़ाई के लिए बात करती थी तब वो जंगली सुअर की तरह घुर्राते थे। फिर टेंथ है, क्या नाम है मेहमान नया दिखाई देता है या गलती से इस कक्षा में बैठा है? उपयुक्त कथन किसने किससे कहा था? तो चौहान के लड़के ने वट लड़के आनंद ने चौहान के लड़के से कहा था, चौहान के लड़के ने आनंद से, चौहान के लड़के ने वसंत पाटिल से कहा था, या राव ने आनंद से? तो चौहान के लड़के ने आनंद से। फिर अतीत में दबे पांव किस रूप में लिखी गई है? तो ये एक यात्रा वृत्तांत और रिपोर्टाज। फिर ट्वेल्थ है, मोहनजोदारो से प्राप्त हुई नृत्य की मूर्ति किस राष्ट्रीय संग्रहालय में रखी गई है? तो किस राष्ट्रीय संग्रहालय में रखी गई है? तो ये हो जाएगा हमारा दिल्ली के संग्रहालय में रखी गई है। फिर नदी, कुएं, स्नानघर और बेजोड़ निकासी व्यवस्था को देखते हुए लेखक ओम थानवी ने सिंधु घाटी सभ्यता निम्न में से कौन सी संज्ञा दी है? तो इनमें से उनने कौन सी संज्ञा दी है? तो ये हो जाएगा जल संस्कृति। फिर सिंधु सभ्यता की प्रमुख विशेषता क्या है? तो वो हो जाएगी हमारी सौंदर्य बोध। फिर सिंधु घाटी सभ्यता में कपास की खेती की जाती थी, यह बात खुदाई के मिले अवशेषण में प्रमाणित होती है। तो वहाँ पे सूती के वस्त्र मिले थे जिससे ये बात प्रमाणित होती है। फिर उसके बाद सारे गांव भर के घर सबसे पहले कोल्हू चलता था, इस संदर्भ में दिए गए कथनों पर विचार कीजिए। तो अनेक गुड़ की मांग बहुत ज़्यादा हो, होने तथा आमदनी के लिए फिर उनका गुण बहुत अच्छा नहीं था, अतः बाजार में ज़्यादा गुड़ आ जाने से उनका गुड़ कोई खरीदता नहीं था। तो इसमें ये वाला सही है कि बाजार में ज़्यादा गुड़ आने से उनका गुड़ कोई खरीदता नहीं था, तो ये हो जाएगा केवल ब। ये हो गए हमारे एमसीक्यू। अब अपन आ जाते हैं सत्य असत्य पे। तो इसके बाद पहला है हमारा लेखक मनोहर श्याम जोशी ने यशोधर बाबू को किशनंदा का मानस पुत्र कहा है, तो ये हो गया हमारा सत्य। यशोधर बाबू को बेटे यशोधर बाबू को बेटे भूषण की सब्जी लाने जा, जाया करें, बात बात चुप गई, तो ऐसा नहीं है। फिर यशोधर बाबू की पत्नी अक्सर बच्चों के बच्चों का साथ देती थी, तो ये हमारा सत्य है। फिर यशोधर बाबू जीवन में मौज मस्ती के पक्षधर थे, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। फिर जूझ कहानी गोदान उपन्यास का एक अंश है, तो ये भी नहीं है। फिर लेखक आनंद यादव ने पांचवी कक्षा से दाखिला लिया था, तो ये हमारा सत्य है। फिर लेखक ने पढ़ाई के लिए सबसे पहले अपनी माँ से बात करी, ये भी सत्य है। फिर लेखक के पिता का नाम रत रत्नाप्पा था, तो ये भी सत्य है। फिर उसके बाद मोहनजोदारो की गलियों तथा घरों को देखकर लेखक को राजस्थान का ख्याल आया, तो ऐसा नहीं है। फिर सिंधु घाटी सभ्यता में संतरे और अमरूद फल उगाए जाते हैं, तो ये भी सत्य नहीं है। फिर हमारे आते हैं फिलिंग द ब्लैंक्स। तो फिलिंग द ब्लैंक्स का फर्स्ट है, सिल्वर वेडिंग के कथानायक को अपने आदर्श मानते थे, वो अपने आदर्श किसको मानते थे? किशनदा। फिर उसके बाद सिल्वर वेडिंग में भूषण ने अपने पिता को उपहार में क्या दिया? ऊनी ड्रेसिंग गाउन। फिर सौंदलेकर डैश भाषा विषय के शिक्षक थे, तो वो मराठी भाषा के शिक्षक थे। फिर शर्तों के अनुसार पाठशाला जाने पर आनंद को सवेरे ग्यारह बजे अपना सारा काम करना पड़ता था। और उसके बाद हमारा फिफ्थ वाला है, आनंद के कक्षा कक्षाध्यापक का नाम क्या था? तो उनके कक्षाध्यापक का नाम था मंत्री।
फिर सिक्स्थ है, भाग्य इमारत में खंबे हैं, कितने भाग्य इमारत में कितने खंबे हैं? तो बीस। फिर यशोधर बाबू मूल रूप से डैश के रहने वाले थे, तो वो कुमाऊं के रहने वाले थे। फिर मोहनजोदारो से सिंधु नदी डैश की दूरी पर थी, तो पाँच किलोमीटर की दूरी पर थी। फिर जूझ कहानी में लेखक के घर कोल्हू डैश के बाद शुरू होता था, तो कोल्हू दिवाली के बाद शुरू होता था। फिर जूझ कहानी में लेखक अध्यापक डैश की प्रेरणा से कवि बन रहे थे, तो किसकी प्रेरणा लेकर? सोदंग लेकर। फिर हमारे ये हो गए दस हमारे फिलिंग इन द ब्लैंक्स. उसके बाद आते हैं हमारे वन वर्ड। तो वन वर्ड के आंसर अपन देख लेते हैं। तो हमारा पहला यशोधर बाबू का तकिया कलाम वाक्यांश क्या था? तो वो बोलते थे समहाउ इम्प्रॉपर। फिर सेकंड है सिल्वर वेडिंग कहानी के लेखक का नाम, तो सिल्वर वेडिंग के कहानी के लेखक का नाम है मनोहर श्याम जोशी। फिर जूझ उपन्यास के हिंदू अनुवाद का नाम लिख नाम लिखिए, तो जो जूझ है वो मरा, मराठी में लिखी गई थी, तो उसका जो हिंदी अनुवाद है उसका नाम केशव प्रथम वीर। फिर खुदाई से प्राप्त गेहूं का रंग क्या था? तो काला। फिर मोहनजोदारो के वास्तुकला की तुलना किस नगर से की गई है? तो चंडीगढ़। फिर जूझ कहानी मुख्यतः लेखक की किस प्रवृत्ति को उजागर करती है? तो संघर्ष की प्रवृत्ति को उजागर करती है। फिर ईख से गुड़ ज़्यादा निकले इसके लिए गांव के अन्य लोग क्या करते थे? ईख को देर तक खेत में खड़ा रहने देते थे। फिर कागज़ और पेंसिल न होने पर लेखक कविता कैसे लिखता था? तो वो लेखक कविता लिखता था गाय या भैंसों की पीठ पर वो अपनी कविताएं लिखा करते थे। फिर उसके बाद यशोधर बाबू के बच्चों के अनुसार साइकिल कौन चलाते थे? तो उन बच्चों उनके अनुसार साइकिल कौन चलाते थे? चपरासी। फिर उसके बाद थे वी डी पंत किसका नाम है? तो वी डी पंत नाम है यशोधर बाबू। ये हो गए हमारे सारे ऑब्जेक्टिव, ये हमारे वन वर्ड। और उसके बाद अब अपन आते हैं अपने मैच द कॉलम में। तो सिल्वर वेडिंग क्या है? तो ये जो सिल्वर वेडिंग है वो है हमारी लंबी कहानी। फिर उसके बाद है जूझ, तो जूझ है हमारा उपन्यास का एक अंश। उसके बाद है अतीत में दबे पाँव, तो ये है हमारा यात्रा वृत्तांत। फिर डायरी के पन्ने, ये है हमारे एन फ्रैंक और आनंद यादव, ये थे हमारे मराठी के साहित्यकार। फिर सेकंड में द कॉलम कृष्णानंदन पांडे, तो ये क्या थे हमारे किशनदा। फिर भूषण कौन था, तो भूषण था यशोधर बाबू का बेटा। पहाड़गंज, पहाड़गंज ये है सब्जी बाजार नाम है। फिर उसके बाद गिरीश, तो गिरीश कौन था, यशोधर बाबू का साला। फिर ड्रेसिंग गाउन, तो वो भूषण ने क्या करी थी, उपहार में दी थी, तो उपहार। फिर मनोहर श्याम जोशी, तो ये कौन हो जाएंगे हमारे सिल्वर वेडिंग के लेखक। फिर थर्ड वाले हमारे मैच द कॉलम है, तो उसमें है भग्न इमारत, तो ये है हमारा सचिवालय। फिर उसके बाद ज्ञानशालाएँ, ये क्या है, कॉलेज ऑफ प्रिस्टस। उसके बाद बड़ा घर, तो ये है हमारा उपासना केंद्र। और सिंधु सभ्यता, ये है हमारी समाज पोषित। तो ये हो गए हमारे सारे ऑब्जेक्टिव। अब ये इसके बाद जो है ये दो मार्क्स से क्वेश्चन है, तो ये अपन अब किसी और वीडियो में डिस्कस करेंगे। Thank you.